यह मेरा खूद का अनुभव है कि चार-पांच महेने पहले जम्मु कश्मीर और लदाग के पंचाय चुनाओं में जो लोग चुन कर आई वे बहुत बहतरीन काम कर रहे हैं वे अभी नंदन के अधिकारी हैं कुछ महिनों पहले जब मैं स्रीनगर गया था तो वहां मेरी उनसे लंबी मुलकार भी हुई थी जब वो यहां दिल नहीं आये थे मेरे घर पर आये थे मैं उनसे काभी देर तक बात की थी पंचायत के इन साथियों के वज़र सही चुने हुए पंचायत के पंच और प्रदान के वज़र सही जम्मु कश्मिर में बिते दिनों ग्रामेंड स्तर पर बहुत तेजी से काम हुआ है हर गर बिजली पहुचाने का काम हो या फिर राज्य को ओपन डेफिकेशन फ्री ओडिये बनाना हो इसमें पंचायत के प्रदित्यों की बहुत बड़ी भूमिका रही है उसमें भी महिला पंच जो चुन करके आई है उन ब ग्रुच्छे तीन सो सत्तर हटने के बाद जब इन पंचायत सदश्यों को नई विवस्ता में काम करने का मौका मिलेगा तो वो कमाल कर देंगे यह मैंने देखा है हो और मैरा विश्वास है मुझे पूरा विश्वास है कि जम्मु कश्मीर की जनता अलगाववाद को परास करके नई आशाओं के साथ नई उर्जा के साथ नई सपनों के साथ आगे बड़े की मुझे पूरा विश्वास है कि जम्मु कश्मीर की जनता गुड़ गवननस और पार दर्सिता के वातावरण में नए उत्सा के साथ अपने लक्षों को प्राप्त करेगी साथियों दसकों के परिवारबाद ने जम्मु कश्मीर के मेरे युवाओं को नेत्रुत्व का अउसर ही नहीं दिया हम मेरे युवाओं जम्मु कश्मीर के विकास का नेत्रुत्व करेंगे और उसे नई उचाईयों पर ले जाएंगे मैं जम्मु कश्मीर और लदा के नौजवानों वहां के महन बैटियों से विशे सागना करूंगा कि अपने खेत्र के विकास की कमान आगे आईए खुद समानी विकास की कि अपने खेत्र के तो श..